बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar एक तरफ जहां विपक्षी एकता की मुहिम को लेकर के तैयारी में जुटे हुए हैं, 23 जून को एक बड़ा बैठक बिहार की राजधानी पटना में होने वाली है और इसकी देखरेख बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar खुद करने वाले हैं। जहां एक तरफ वहां विपक्षी एकता को मजबूत करने में लगे हैं, वहीं महागठबंधन धीरे-धीरे कमजोर होते हुए नजर आ रहा है। पहले jitan ram manjhi ने आ, अपना जो सपोर्ट था वो खींच लिया, वाम दलों ने चेतावनी जारी कर दी और अब देखिए jitan ram manjhi के आवास पर कार्यकारिणी की बैठक होने वाली है। क्या jitan ram manjhi NDA में शामिल हो सकते हैं? आज शाम में jitan ram manjhi निकल सकते हैं Amit shah से मुलाकात करने। जैसे जैसे 2024 का लोकसभा का चुनाव नजदीक आ रहा है, बिहार की राजनीति धीरे धीरे अब तेज होती हुई नजर आ रही है। आज देखिए jitan ram manjhi के आवास पर उनके तमाम जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, उनका जुटान शुरू हो चुका है और वहां पर वो मीटिंग करेंगे। मीटिंग करने के बाद अपने नेताओं से, कार्यकर्ताओं से राय मशवरा करने के बाद आज Delhi में Amit shah से मुलाकात करने निकल सकते हैं। दूसरी बार होगी Amit shah से उनकी मुलाकात। इसके पहले में दो तीन महीना पहले उन्होंने मुलाकात की थी और अब ये देखिए दूसरा मुलाकात Amit shah का होगा। जैसे नीतीश कैबिनेट से उनके बेटे संतोष सुमन ने इस्तीफा दिया, तब से बिहार की राजनीति और ज़्यादा तेज हो गई है। 23 जून को nitish kumar के आ, विपक्षी एकता की बैठक पटना में होने वाली है। राहुल गांधी पहुंचने वाले हैं, कई दिग्गज नेताओं का जमावड़ा लगेगा और इधर महागठबंधन से अलग होकर मांझी बिहार में नया खेल शुरू करना शुरू कर चुके हैं। आपको बता दें कि उनके कार्यकर्ताओं का हुजूम अब उनके आवास पर पटना में लगना शुरू हो गया है और बैठक के बाद वो तय करेंगे। और खबर ये है कि अब jitan ram manjhi मुलाकात करने Amit shah से निकल जाएंगे। आपको बताएं कि पार्टी के सूत्रों की माने तो jitan ram manjhi और उनकी पार्टी हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा का रुख NDA की तरफ हो जाएगा। वो आज इस बात की घोषणा भी कर सकते हैं। आगे की रणनीति बीजेपी यानी NDA के साथ होगी। इसके साथ ही jitan ram manjhi CM nitish kumar और महागठबंधन के खिलाफ मोर्चा खोल देंगे। पिछले ही दिनों हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष संतोष सुमन ने मंत्रिमंडल से इस्तीफा दिया। इसके बाद उन्होंने nitish kumar सहित जदयू पर यह आरोप लगाया कि पार्टी विलय का दबाव बनाया जा रहा है। इस बात के लिए राजी नहीं हुए, इसलिए उन्होंने इस्तीफा दे दिया। हालांकि nitish kumar ने jitan ram manjhi पर आरोप लगाया कि महागठबंधन में रह के बीजेपी के लिए मुखबिर बन रहे थे। इधर jitan ram manjhi और उनके बेटे राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक करने के बाद शाम में Delhi के लिए रवाना हो जाएंगे। Delhi में उनकी मुलाकात गृह मंत्री Amit shah से होगी। माना जा रहा है कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी के बाद अपने फैसले लेकर गृह मंत्री Amit Shah के पास jitan ram manjhi निकल जाएंगे। यानी कि jitan ram manjhi का अब रुख NDA के तरफ होगा। NDA को मजबूत करने के लिए jitan ram manjhi अब अपने मुहिम पे अड़ चुके हैं। फिलहाल मीटिंग के बाद जो भी खबरें होंगी, Amit Shah से मुलाकात के बाद जो बातें बनेंगी, उस पर हम लगातार चर्चा करते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारे चैनल The Bihar Top. धन्यवाद।